नाउ अब हमें एक डिसीजन लेना है कि नाउ आपने आर्किटेक्चर समझ लिया, स्ट्रक्चर समझ लिया कि कैसे कैसे Amazon की लिस्टिंग काम करती है, क्या क्या उसमें चीजें आपको uh, समझनी है। सो, अब आपने क्या किया, अब आपने एक प्रोडक्ट Amazon पे चूज किया जो आप भी सेल कर सकते हो। जनरली जैसे मैंने एग्जांपल लिया था पिछले वीडियो में, ये माउस है, ये माउस मल्टीपल सेलर सेल कर सकते हैं। अब उसके लिए जरूरी नहीं कि हर सेलर अपनी अपनी लिस्टिंग बनाता है, नहीं, Amazon ऑप्शन देता है कि आप एक स्टैंडर्ड लिस्टिंग है Amazon पे ऑलरेडी हुई हुई है, आप उस लिस्टिंग पे एज ए सेलर नया ऑफर ऐड कर सकते हो। आपने एज ए कंज्यूमर, आप अगर नहीं पहले नोट किया तो आप जाके नोट करना, आपको बहुत सारी लिस्टिंग्स पे ये मिलेगा कि इस पर्टिकुलर लिस्टिंग पे और भी सेलर्स के ऑफर हैं। वो एक ही सेलर के नहीं होते, वो अलग-अलग सेलर्स के होते हैं। वो अलग-अलग सेलर्स को परमिशन होती है उस पे जाकर के सेल करने की। Now permission क्या है, अब मैं इसी का एग्जांपल लेता हूं। मेरे को शायद लेनोवो ऐसे परमिशन नहीं देगा। क्यों? मुझे पहले Amazon सॉरी लेनोवो से माल लेना पड़ेगा। मैं लेनोवो से माल लूंगा, मैं जाकर के Amazon को वो डॉक्यूमेंट सबमिट करूंगा, वो अप्रूवल मेरे से मांगेगा। ये हर प्रोडक्ट पे अप्लाई नहीं होता, product to product, brand to brand, category to category depend करता है। वो मैं आपको अभी नहीं बता सकता कि किस प्रोडक्ट पे, किस ब्रांड पे आपको ये रिस्ट्रिक्शंस मिलेगी, आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स देने पड़ सकते हैं। वो आपको जब आपने प्रोडक्ट सेलेक्ट किया, उसको जो आप लिस्ट कर रहे हो उसमें तभी आपको पता लगेगा कि ये उस पर्टिकुलर अप्रूवल सॉरी लिस्टिंग पे अप्रूवल कैसा चाहिए और क्या क्या डॉक्यूमेंट्स देने पड़ेंगे। जनरली जो मांगता है Amazon, वो मांगता है आपका एक तो इनवॉइस मांगता है और ऑथराइजेशन लेटर मांगता है। ये दोनों चीजें कई बार होता है दोनों चीजें मांग ले। जो इनवॉइस होता है वो छह महीने पुराना नहीं होना चाहिए from the date of submission, और मिनिमम टेन यूनिट्स वो मांगता ही है। अच्छा, इसमें एक कैच होती है, वो ये है कि आपको जो नाम है ना प्रोडक्ट का, जो आपके लिस्टिंग में लिखा हुआ है और जो आपके बिल में है, वो मैच होना जरूरी है। कई बार क्या होता है कि जो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं वो अपने हिसाब से नाम चेंज कर सकते हैं। Why I am saying this because मैं खुद डिस्ट्रीब्यूटर हूँ एंड uh, मैं इस लाइन में काम किया हुआ है, मेरा अपने बिजनेस था डिस्ट्रीब्यूशन का, तो हम नाम अपने हिसाब से चेंज कर देते हैं। वो नाम चेंज नहीं होना चाहिए, वो आप अपने जहां से सामान खरीदा उससे रिक्वेस्ट करके नाम वही प्रॉपरली रखवाइए। प्रॉपर नाम, जो प्रोडक्ट का नाम है, अगर मॉडल नंबर भी है तो मॉडल नंबर भी उसमें नाम में लिखवा दो। तो वो इंफॉर्मेशन आपको कई बार सबमिट करनी पड़ सकती है। So once the approval is there with you, अब आपको क्या करना है? अच्छा, उससे पहले क्वेश्चन और आता है कि हमें पता कैसे लगेगा कि अप्रूवल हमें चाहिए उस पर। तो फर्स्ट स्टेप क्या है, आपको अगर कोई भी प्रोडक्ट लिस्ट करना है।
एग्जिस्टिंग जो है उस लिस्टिंग पे जाओ as a Amazon dot in पे जाकर के उस प्रोडक्ट को सर्च करो, उस प्रोडक्ट की डिटेल पेज खोलो और उस वहां से उसका एसी नंबर आप स्क्रीन पे सर्च कर लेना, ए एस I N, ये एक नंबर होता है जो Amazon हर लिस्टिंग को एलोकेट करता है और वो यूनिक नंबर होता है। एसी नंबर कॉपी करना है, अपने सेलर पैनल पे आओ, वहां पे आपको उस प्रोडक्ट को ऐड करना है कि ये एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट है जो मैं सेल कर रहा हूँ। अब इसका Step by Step स्क्रीन के लिए मैंने वीडियो का लिंक ऐड कर रखा है, आप वहां पे जा करके चेक कर सकते हो screen by screen step by step कैसे ये करना है। ये स्टार्टिंग में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे कुछ कॉन्सेप्ट समझाना है मुझे। तो जब आप उस स्क्रीन पे आओगे कि ये प्रोडक्ट है मुझे लिस्ट करना है, वहां पे आपको Amazon दिखा देगा कि भाई आपको यहाँ पर अप्रूवल चाहिए कि नहीं चाहिए। वहां पे ऑप्शन आ जाएगी अप्लाई टू सेल। जब आप वहां, वहां पे ये बटन अनेबल होता है कि अप्लाई टू सेल मींस आपको अप्रूवल लेना पड़ेगा। अगर वहां पे अप्लाई टू सेल की रिक्वायरमेंट नहीं आ रही, आप वहां पे सीधा आ सकती है कि सबमिट योर ऑफर। आप उस बटन पे क्लिक करोगे, आपकी स्क्रीन खुलना शुरू हो जाएगी। जो मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि दो, दो पार्ट होते हैं एक लिस्टिंग के, जिसमें एक लिस्टिंग की बेसिक डिटेल्स आती है, एक आपकी ऑफर की डिटेल्स आती है। तो लिस्टिंग तो ऑलरेडी हुई हुई है, क्यों? आपने Amazon के, के कस्टमर पोर्टल पर जाकर के उस प्रोडक्ट को सर्च किया है तो लिस्टिंग तो ऑलरेडी हुई पड़ी है। अब आपको क्या ऐड करना है? आपको सिर्फ अपना ऑफर ऐड करना है, जिसमें आपको एसक्यू वगैरह डालना है, आपको जीएसटी की डिटेल डालनी है, आपको अपना एमआरपी डालना है। एमआरपी तो कॉमन ही होगा क्योंकि आप एमआरपी अलग नहीं रख सकते क्योंकि प्रोडक्ट सेम है। आपको अपना ऑफर डालना है, जो ऑफर है वो आप अपना डालोगे, वो आप कितना भी डालो आपकी मर्जी है क्योंकि आपका प्रोडक्ट है। आप वो डालोगे और उसको आप सबमिट करोगे। वो सबमिट करते ही जब आपकी लिस्टिंग जनरली 15 से 20 मिनट लगते हैं, आपकी लिस्टिंग वहां पे प्रोसेस होके आ जाती है। उसके बाद आपने इन्वेंट्री ऐड करनी है, इन्वेंट्री ऐड करते ही आपका ऑफर Amazon के वहां पे विजिबल हो जाएगा। इस केस में आपको लिस्टिंग ऑप्टिमाइजेशन का काम नहीं करना क्योंकि लिस्टिंग ऑलरेडी हुई हुई है, है ना। ये वाला जो पार्ट है वो लिस्टिंग ऑलरेडी हो चुका है, आपने तो अपना ऑफर ऐड किया उसके ऊपर। अगर 10 सेलर ऑलरेडी हैं उस पर आप 11वें हो गए, अगर 2 हैं तो आप तीसरे हो गए। अगर उस पॉइंट ऑफ टाइम पे कोई भी सेलर नहीं है तो Amazon क्या दिखाएगा, करंटली अनअवेलेबल। आपने जैसे जाकर के अपनी लिस्टिंग ऐड करी, अपनी इन्वेंट्री ऐड करी, आप उस टाइम पे एक अकेले सेलर हो गए जो उस प्रोडक्ट को सेल कर रहे होगे। जरूरी नहीं है कि और कोई सेलर नहीं आएगा। अगर वो ओपन लिस्टिंग है, ब्रांड ने बहुत सारे सेलर्स को अप्रूवल दे रखा है, Amazon में भी डॉक्यूमेंट सबमिशन है उसका, बेचेंगे, ठीक। तो ये एक आपका एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट के ऊपर जो Amazon पे सेल हो रहा है उस पर अपना ऑफर ऐड करने का ये प्रोसेस है, ठीक। अगले वीडियो में हम बात करेंगे कि आपने बिल्कुल फ्रेश, मान लो ये प्रोडक्ट वहां पे बिक ही नहीं रहा, तो आपको ये प्रोडक्ट वहां पे लिस्ट कैसे करना है, ठीक है। तो अगले वीडियो में देखते हैं। और इस वीडियो की जो डिस्क्रिप्शन में है मैंने वो लिंक डाल रखा है Step by Step कैसे आपको ये चेक करना।